हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आप लोगों की तरफ से बहुत सारे क्वेरीज आ रहे थे कि सर लाइव मार्केट में एनालिसिस करके बताइए, लाइव मार्केट में कोई स्ट्रेटजी इंप्लीमेंट करके बताइए, वहाँ से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलता है। ऑफ मार्केट में जो बताते हैं लाइव मार्केट में उसको इंप्लीमेंट करने में बहुत ज़्यादा परेशानी आता है। तो इसी सबको देखते हुए आज मैं आपको लाइव मार्केट में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप यहां पे ट्रेड कर सकते हैं और कौन सा स्ट्रेटजी कब इस्तेमाल कर सकते हैं, वो सब मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो अगर आप लाइव मार्केट में सीखना चाहते हैं मार्केट साइकोलॉजी को, कौन सा स्ट्रेटजी कैसे इंप्लीमेंट करना है और जो अलग-अलग सिचुएशन आते हैं उससे कैसे आपको जूझना, उससे कैसे ओवरकम करना है, तो इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या किए हैं, यहाँ पे हम निफ्टी के फ्यूचर के चार्ट पे आ गए और ये देख सकते हैं निफ्टी फ्यूचर का 5 मिनट का चार्ट है। और यहाँ पे हमने दो इंडिकेटर का इस्तेमाल किया। कौन-कौन सा इंडिकेटर का इस्तेमाल किया यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला इंडिकेटर जो हमने इस्तेमाल किया वो है आपका PIVOT POINT, ये भी काफ़ी पावरफुल इंडिकेटर है। और दूसरा इंडिकेटर का जो हमने इस्तेमाल किया वो है आपका VWAP। इन्हीं दो इंडिकेटर का इस्तेमाल करते हुए आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप निफ्टी में इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं, इंट्राडे में कैसे पोजीशंस ले सकते हैं। और हमने इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाया intraday trading strategy for Nifty using VWAP and pivot point. अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे भी मिल जाएगा और आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, वो वीडियो आप जाके चेक कर सकते हैं। उसमें हमने इसके जो स्ट्रेटजी है उसके बारे में डिटेल से डिस्कस किया और आज उसी स्ट्रेटजी को यहाँ पे हम लाइव मार्केट में इंप्लीमेंट करने जा रहे हैं। तो उस स्ट्रेटजी में हमें इंप्लीमेंटेशन कहाँ पे करना है, चलिए वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले देख सकते हैं ये आपका पाइवट पॉइंट है। जैसे ही पाइवट पॉइंट को टच करके प्राइस रिवर्सल दिखा था, देखिए यहाँ से ऊपर नीचे आया और पाइवट पॉइंट को टच करके प्राइस रिवर्सल दिखाया। उसके बाद आपका VWAP का रोल आता है और जैसे ही प्राइस VWAP को क्रॉस करके ऊपर निकलते हैं, यानी इस पार्टिकुलर कैंडल के क्लोज होने के बाद, यानी ये कैंडल जैसे ही ओपन हुआ है, ये हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा यहाँ पे एंट्री पॉइंट बन जाएगा। और यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करना था। ठीक है, एंट्री पॉइंट जो मेरा बनेगा वो बनेगा लगभग 16,300 के आसपास। यहाँ पे हम एक बार एंट्री ले सकते थे। उसके बाद ये सारा कुछ ऑलरेडी खत्म हो गया और ये पहला 15 मिनट के अंदर ही लेना था। और बहुत सारे लोग ऐसे मार्केट कंडीशन में, वो भी एक्सपायरी डे के दिन, इस 15 मिनट में ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर पाते हैं। तो पहला मौका यहाँ पे मिला, सटीक अपॉर्चुनिटी। लेकिन यहाँ पे आपको एक और दूसरा अपॉर्चुनिटी भी मिल सकता है, वो कब मिल सकता है वो भी मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए वापस से प्राइस अगर ये VWAP के लाइन को टच करता है, देखिए ये आपका VWAP का लाइन है, अगर प्राइस वापस से नीचे आता है और इस VWAP के लाइन को टच करता है तो क्या करेंगे हम इस लेवल के आसपास वापस से एक बार बाई करने को सोचेंगे। यानी ये जो लेवल होगा आपका 16,310 के आसपास का होगा और इस लेवल करीब अगर निफ्टी आता है तो यहाँ पे हम बाई करने के बारे में सोचेंगे। अगर इस लेवल करीब नहीं आता है तो यहाँ पे हम बाई नहीं करेंगे, यानी यहाँ पे हम मार्केट के पीछे नहीं भागेंगे, हम अपना लेवल पकड़ के बैठे रहेंगे। अगर उस लेवल करीब मार्केट आता है तो एंट्री करेंगे, अदरवाइज एंट्री नहीं करेंगे। और अगर आप इस पार्टिकुलर लेवल पे एंट्री करते हैं या फिर 16,300 के लेवल पे एंट्री करते हैं तो आपका स्टॉप लॉस क्या होगा? स्टॉप लॉस ये पॉइंट होगा और इस पॉइंट की अगर हम बात करें तो 16,270 का लेवल है, यानी दोनों कंडीशन में स्टॉप लॉस आपको 16,270 के लेवल पे ही रखना है। यानी यहाँ पे हमारा एंट्री पॉइंट क्लियर हो गया, 16,300 होगा या फिर 310 होगा, देखते हैं। और उसके बाद स्टॉप लॉस हमारा क्लियर हो गया, 16,270 का स्टॉप लॉस होगा। उसके बाद टारगेट प्राइस, जो ये पाइवट पॉइंट है यहाँ पे अपना टारगेट प्राइस रखेंगे और ये पाइवट पॉइंट आपका 16,400 के आसपास और 16,400 एक इंपॉर्टेंट हर्डल के रूप में भी काम करेगा। तो इससे चार पॉइंट पॉइंट नीचे हम अपना प्रॉफिट बुक करेंगे, यानी यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस भी 16,400 के आसपास हो जाएगा। तो यहाँ पे मेरा एंट्री पॉइंट मिल गया 16,300 और 310, स्टॉप लॉस मिल गया और टारगेट प्राइस मिल गया। अब यहाँ पे हमें इंतजार करना है कि जो प्राइस है वो इसके आसपास आता है या नहीं आता है, और मैं आपको थोड़ी देर बाद वापस से ये सारा कुछ दिखाता हूँ जब प्राइस आइदर यहाँ से ऊपर निकलता है या फिर 310 के प्राइस पे आता है। अभी देखिए ऑलरेडी आपका प्राइस नीचे आना शुरू हो गया और यही कैंडल उम्मीद है कि वापस से आपका इसके करीब 310 के करीब आता हुआ दिखेगा। तो थोड़ी देर बाद मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे 310 का लेवल टच हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टाइम क्या हो रहा है, टाइम अभी आपका 9:57 करीब हो रहा है, यानी जो पिछली बार हम बात कर रहे थे 9:52 करीब बात कर रहे थे, यानी यहाँ पे आपका 5 मिनट ऑलरेडी पास हो गया और अभी जो ट्रेड कर रहा 16,340 के आसपास ट्रेड कर रहा। और यहाँ पे बहुत सारे लोगों को लग रहा हो कि मार्केट यहाँ से ऊपर निकलने वाला है, अब हमें अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगा, इसलिए यहाँ पे जल्दबाजी में बाई करके ट्रैप में फंस सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको जल्दबाजी नहीं करना, हमने सारा कुछ रिसर्च करके लेवल फाइंड किया 16,310, यहीं पे आपको बाई करना, अदरवाइज इसके ऊपर नीचे कहीं पे भी बाई नहीं करना है। यहाँ पे हमने अपना रिस्क रिवॉर्ड रेशियो सारा कुछ कैलकुलेट कर लिया है। यहाँ पे अब मैं आपको थोड़ी देर बाद मिलता हूँ जब आइदर ये ऊपर निकलता है या फिर नीचे के प्राइस पे आता हुआ दिखता है। अब यहाँ पे टाइम देखिए 10:14 AM हो रहा है, यानी मार्केट ओपन हुए लगभग एक घंटा हो गया और जो हम इस बाइंग प्राइस का वेट कर रहे थे यानी 16,310 का प्राइस का वेट कर रहे थे, उसके करीब मार्केट आता हुआ दिख गया। अभी भी हम यहाँ पे बाई नहीं करेंगे, हम इस पर्टिकुलर लेवल पे ही अपना एंट्री लेंगे, उससे पहले यहाँ पे हम एंट्री नहीं लेंगे। और यहाँ पे अगर हम एसएल की बात करें तो एसएल हमने कहाँ पे रखा था, 16,270 के लेवल पे एसएल रखा था, यानी यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस होगा वो 40 पॉइंट का स्टॉप लॉस होगा। और अगर हम यहाँ पे टारगेट प्राइस की बात करें तो टारगेट प्राइस यहाँ पे हम क्या रखेंगे, 16,400, यानी जो पाइवट पॉइंट है वो टारगेट प्राइस रहेगा। यानी यहाँ पे जो हमारा टारगेट प्राइस रहेगा वो लगभग आपका 90 पॉइंट का टारगेट प्राइस रहेगा। और अभी देख सकते हैं 16,311 पे ट्रेड कर रहा है और यहाँ पे हम बाई करेंगे 16,310 के प्राइस पे। अब देखिए कुछ ही देर में ये 16,310 के प्राइस पे भी आ जाएगा और जैसे यहाँ पे आएगा हम अपना ऑर्डर एग्जीक्यूट कर देंगे, यानी यहाँ पे हमारा बाइंग प्राइस 16,310 है और यहाँ पे देखिए 16,310 से नीचे आ गया, यानी यहाँ पे जो मेरा ऑर्डर है वो एग्जीक्यूट हो गया। अब मेरा जो ऑर्डर है वो यहाँ पे ओपन हो गया है। ठीक है, ये क्लियर समझ में आ गया। देखिए यहाँ पे हम लेवल पकड़ के बैठे हुए थे और मार्केट लेवल के करीब आया भी है, यानी इंट्राडे मैंने आपको हमेशा से बोलते रहता हूँ कि अभी जो सिचुएशन है उस टाइम पे इंट्राडे में मार्केट काफ़ी हद तक लेवल को रिस्पेक्ट कर रहा है, सिर्फ गैप अप और गैप डाउन ओपन हो रहा है। तो यहाँ पे आपको ओवरनाइट पोजीशंस कैरी करने से बचना है, बाकी इंट्राडे में आप लेवल के बेसिस पे ट्रेड ले सकते हैं। और देखिए यहाँ से अब मार्केट आपका ऊपर जाना स्टार्ट हो गया और नीचे से आपको यानी सपोर्ट लेवल के पास से रिजेक्शन देखने को मिला है। और यहाँ पे स्टॉप लॉस भी मेरा काफ़ी नीचे है और यहाँ पे इस ट्रेड में हमें ज़्यादा रिस्क नहीं दिख रहा है, काफ़ी सेफ ट्रेड है और इस तरह का ट्रेड हमने काफ़ी सोच समझ के एग्जीक्यूट किया है। तो यहाँ पे हम टारगेट प्राइस के लिए जाएंगे। अब यहाँ पे मैं आपको थोड़ी देर बाद मिलता हूँ, आपको यहाँ पे सारा कुछ क्लियर समझ में आ गया होगा। जब आइदर ये स्टॉप लॉस हिट करेगा या फिर टारगेट प्राइस हिट करेगा तब मैं आपको थोड़ा सा अपडेट करता हूँ। और जब हमें मार्केट साइकोलॉजी को समझना भी होगा, मार्केट आपको ट्रैप करने की कोशिश करेगा, उस टाइम भी आपको बताऊंगा कि कैसे आप इन सब से बच सकते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए टाइम हो रहा है 10:24 AM। अब यहाँ पे हमें अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट देखने को मिला और यहाँ पे वॉल्यूम भी देख सकते हैं, वॉल्यूम भी ज़बरदस्त है, यानी ये आपका 16,360 के लेवल पे आ गया। और हमारा बाइंग प्राइस क्या था, 16,310 हमारा बाइंग प्राइस, यानी मार्केट मेरे फेवर में कितना पॉइंट आ गया, 50 पॉइंट्स मेरे फेवर में आ गया। अगर मार्केट आपके फेवर में 50 पॉइंट आ जाता है, उसके बाद अगर आप नुकसान कर रहे हैं, that means to आपका जो स्ट्रेटजी है वो बहुत हद तक गलत है, या फिर आप सही तरीके से इंप्लीमेंटेशन नहीं कर रहे हैं, तो आपको जो अपना स्ट्रेटजी आपने सेटअप किया है या फिर आपका जो ट्रेडिंग का तरीका है उसके बेसिक्स को चेंज करना पड़ेगा। क्योंकि अगर मार्केट आपके फेवर में 50 पॉइंट दिया तो उसके बाद आपको नुकसान नहीं होना चाहिए, आपको यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करना चाहिए। तो देख सकते हैं मार्केट हमारा कहाँ आया, 16,360 के लेवल पे आया। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जो बाइंग प्राइस है उससे ऊपर रखेंगे। बाइंग प्राइस 310 है और जो एसएल हम रख रहे थे वो रख रहे थे 16,270 के लेवल पे। तो यहाँ पे हम एसएल इंक्रीज करेंगे। अब मुझे नुकसान नहीं होना चाहिए। जो यहाँ पे हम ट्रेलिंग एसएल जिसको हम टीएसएल डाल देते हैं वो रखेंगे 16,340 के प्राइस पे, यानी यहाँ से 20 पॉइंट नीचे। और अगर 20 पॉइंट का गिरावट दिखाता है तो ये मेरा स्टॉप लॉस हिट कर देगा। लेकिन एनी HOW मुझे यहाँ पे कितना प्रॉफिट होता हुआ दिखेगा, मुझे यहाँ पे 30 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। यानी एनी HOW यहाँ पे 30 पॉइंट का प्रॉफिट मैंने काफ़ी हद तक सिक्योर कर लिया है। और अभी जो ट्रेड कर रहा वो आप क्लियर कर देख सकते हैं, इसको मैं क्लीन कर देता हूँ। वो आपका 16,370 के लेवल के करीब ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे आपसे कुछ देर बाद मिलते हैं। जो हमने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस 16,340 के लेवल पे सेट किया, क्या इसको हिट करता है या फिर वो ऊपर साइड की तरफ जाता है और 16,400 का जो हमारा टारगेट प्राइस है उसको ये हिट करता है। चलिए देखते हैं, कुछ देर बाद आपसे यहाँ पे मिलते हैं। अब यहाँ पे देखिए टाइम जो हो रहा है वो 10:39 यानी 10:40 के करीब यहाँ पे टाइम हो रहा है। अब यहाँ पे एक चीज़ आप देख सकते हैं, ग्रीन कैंडल में हमें थोड़ा सा कमजोरी देखने को मिल रहा है, मतलब यहाँ पे जो बायर हैं उनमें थोड़ा सा हमें क्या देखने को मिल रहा है, वीकनेस देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे हम जो ट्रेड ले रहे हैं वो इंट्राडे में ट्रेड ले रहे हैं और इंट्राडे में क्या रिस्क होता है उम्मीद करते हैं वो आपको पता होगा, उसके बारे में आइडिया होगा। तो यहाँ पे आपको घबरा के जल्दबाजी में भी प्रॉफिट बुक नहीं करना और यहाँ पे आपको पैनिक भी नहीं होना। अब हमें पैनिक होने का सवाल ही नहीं उठता, क्योंकि यहाँ पे हमें जो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यहाँ पे हम टी एस एल लिख देते हैं, वो हमने कहाँ पे सेट किया, 16,340 के लेवल पे सेट किया, यानी एनी HOW मुझे यहाँ पे 30 पॉइंट मिल रहा है। तो अब हमें ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है। अगर ये आपका 16,390 से ऊपर जाएगा या फिर 16,400 के आसपास जाएगा, इन दोनों में से किसी भी लेवल के आसपास जाएगा, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करने की कोशिश करेंगे, यानी यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करेंगे, या नहीं तो नीचे आता है और 16,340 के लेवल को टच कर देता है तो यहाँ पे मेरा जो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है वो हिट होगा और यहाँ पे हम 30 पॉइंट का प्रॉफिट लेके निकल जाएंगे। लेकिन यहाँ पे हम थोड़ा सा इंतजार करना चाहेंगे। और एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, देख सकते हैं अभी आपका यहाँ पे रेड कैंडल का फॉर्मेशन हो रहा है और ये रेड कैंडल आपका एक और चीज़ किया है, क्या किया है, ये रेड कैंडल आपका open equal to high formation किया है। यानी यहाँ पे आपको घबराना नहीं है, घबराहट में आपको आपको सेल नहीं करना, यही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। मार्केट यहाँ पे आपके पेशेंस को चेक कर रहा है कि आप यहाँ पे पेशेंस रख पाते हैं या नहीं रख पाते हैं, और जो लोग पेशेंस रखेंगे अल्टीमेटली उन्हीं लोगों को यहाँ पे प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा, उसके चांसेस बहुत ज़्यादा है। लॉसेस होने को तो आपका भी लॉसेस हो सकता है, मार्केट किसी भी तरफ मूव कर सकता है, लेकिन जो हमने यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस किया वो काफ़ी हद तक आपका 60 टू 70% का एक्यूरेसी प्रोवाइड करता है। उसके बेसिस पे यहाँ पे हमें लग रहा है कि एनी HOW वो आपका 16,400 के लेवल तक जाएगा। अब यहाँ पे देखिए जो टाइम हो रहा है वो 10:54 के करीब यहाँ पे आपको टाइम हो रहा है। अब यहाँ पे हम वापस से क्यों आए, ना ही टारगेट हिट किया ना ही स्टॉप लॉस हिट किया। यहाँ पे जो दो रेड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ इसके बेसिस पे आए। अब यहाँ पे देखिए क्या हो रहा, प्राइस ऊपर गया और यहाँ से नीचे आना स्टार्ट हो गया और बहुत सारे लोग यहीं पे क्या करेंगे, पैनिक करेंगे, रेड कैंडल फॉर्म हुआ है तो वो क्या करेंगे, सेल करके यहाँ से निकलने के बारे में सोचेंगे, जो भी लोग बाई किए हैं या फिर बहुत लोगों का छोटा सा स्टॉप लॉस होगा तो स्टॉप लॉस भी हिट किया होगा। तो इसलिए मैं आपको बोलता हूँ जो भी स्टॉप लॉस या टारगेट यूज़ कीजिए अपने मन से यूज़ नहीं करना, आपको लेवल देखना और लेवल आपको सारा कुछ बता देगा। आप बहुत सारे लोग दूसरे के टिप्स पे डिपेंडेंट करते होंगे, लेकिन मार्केट भी आपको हमेशा टिप देते रहता है। और यहाँ पे मार्केट ने दो रेड कैंडल का फॉर्मेशन किया, लेकिन यहाँ पे मार्केट आपको क्या टिप दे रहा है कि जो भी लोग बाई किए हैं वो अपना बाई पोजीशंस बने रखे। तो आपको दूसरे के टिप पे भरोसा नहीं करना, मार्केट में आपको गोता लगाना है और जो कैंडलस्टिक या फिर चार्ट पैटर्न से हमें टिप मिल रहा है उस टिप पे भरोसा करना है और उस टिप के बेसिस पे अगर आप ट्रेड करेंगे तो उससे आपको प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। और देखिए मार्केट थोड़ा नीचे आया, फिर वापस से ऊपर जाना स्टार्ट हो गया। तो अब मैं आपको मिलता हूँ थोड़ी देर बाद जब आइदर ये हमारा टारगेट हिट करेगा या फिर नीचे आके स्टॉप लॉस हिट करेगा। अब यहाँ पे देखिए टाइम हो रहा है आपका 10:58 के करीब और ये जो लेवल है वो आपका यहाँ पे टारगेट प्राइस के करीब आने जा रहा है, यानी ये आपका 16,375 के लेवल पे अभी ट्रेड कर रहा है। और यहाँ पे हम उम्मीद कर सकते हैं कि हमें अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने को मिलेगा, क्योंकि इस जो कैंडल था इस पे हमें डाउट था और ये जो कैंडल है वो हमें ग्रीन फॉर्मेशन किया है। अगर ये रेड कैंडल बनता विथ लार्ज बॉडी तो जो गिरावट है वो आगे भी कंटिन्यू रहता, लेकिन यहाँ पे ओवरऑल बायर्स ने टेक ओवर किया, जैसे तैसे बायर्स ने सेलर्स को हरा के अपना टेक ओवर लिया। अब देखिए प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ निकल रहा और जैसे आज का अभी तक का जो हाईएस्ट पॉइंट है इसको ब्रेक करके ऊपर निकलेगा प्राइस, तो यहाँ पे हमें अपसाइड में अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। और यहाँ पे हमें ध्यान रखना है कि टारगेट हमें कहाँ पे बुक करना है, क्योंकि 16,400 के पास एक तगड़ा रेजिस्टेंस लेवल या फिर हर्डल यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा। और यहाँ पे बहुत सारे लोग क्या करेंगे, यहाँ पे बहुत सारे लोग प्रॉफिट बुक करने के बारे में भी सोचेंगे, इसलिए यहाँ पे आपको क्या करना है, इससे थोड़ा सा नीचे 16,390 के ऊपर ही निकलता है तो हम अपना प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट कर देंगे सेफ्टी मार्जिन के लिए। तो यहाँ पे अब देखिए लगभग आपका 11 बज गए हैं, यहाँ पे आप टाइम देख सकते हैं 11 बज गए ऑलरेडी। और यहाँ पे अगर आप लेवल के ऊपर बात करें तो यहाँ पे अभी देखिए ये आपका 16,390 के ऊपर निकल गया है इसका प्राइस। और यहाँ पे मैंने क्या बोला था, 16,390 के ऊपर ही हम अपना प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट कर देंगे, यानी 16,395 पे अपना जो है टारगेट अपना सेट कर देते हैं और 16,395 आ गया, यानी यहाँ पे हम अपना क्या कर लेंगे, प्रॉफिट बुक करके निकल लेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमें तगड़ा हर्डल देखने को मिल रहा। और मैंने क्या देखा था कि लास्ट थ्री वीक से जो निफ्टी एक रेंज दिखा रहा था वो रेंज कहाँ पे था, वो रेंज था आपका 15,700 से लेके 16,400 और उसके बाद मार्केट ऊपर निकला था और 16,400 सपोर्ट से रेजिस्टेंस से आपका क्या बन गया था, सपोर्ट लेवल बन गया था। और वापस से इसको ब्रेक करके नीचे आया तो वापस से आपका रेजिस्टेंस लेवल बन गया। तो इसको ब्रेक कर पाना आसान नहीं होगा, क्योंकि लास्ट टाइम निफ्टी को तीन हफ्ते लग गए थे ब्रेक करने के लिए और इसको एक दिन में ब्रेक करने के चांसेस कम दिख रहे हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्रॉफिट बुक कर लेंगे। देखिए प्राइस वहाँ से नीचे आना स्टार्ट हो गया और ऊपर में आपका टेल भी बनने लग गया, यानी टेल या फिर शेडो रेजिस्टेंस लेवल के पास बनता है। तो जो हमने अपना पोजीशंस लिया बाई साइड की तरफ, वहाँ से निकलने के बारे में सोचेंगे। और यहाँ पे हम एक और चीज़ करने के बारे में सोचेंगे, क्या अगर ये आपका रेड कैंडल का फॉर्मेशन होता है, यानी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि अगर इस तरह का बियरिश पिन बार कैंडल का फॉर्मेशन होता है तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाना चाहेंगे, क्योंकि इस तरह का कैंडल स्टिक का फॉर्मेशन अगर रेजिस्टेंस लेवल के पास होगा तो यहाँ पे हम डेफिनेटली ये कैंडल क्लोज होने के बाद अगला कैंडल सेल साइड की तरफ जाने के बारे में सोचेंगे। अब मैं ऐसा क्यों बता रहा हूँ आपको, ऐसा इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे नीचे में अगर आप वॉल्यूम पे गौर करेंगे तो वॉल्यूम यहाँ पे आपको अच्छा खासा देखने को मिलेगा, पॉजिटिव वॉल्यूम है, लेकिन एट द सेम टाइम कभी-कभी यहाँ पे हमें रेड वॉल्यूम भी देखने को मिलता है, मतलब यहाँ पे आपके बायर्स तो हैं, बायर्स ने अभी काफ़ी हद तक मार्केट को कंट्रोल कर रखा है, लेकिन सेलर्स भी बहुत ज़्यादा एक्टिव है। अब मैं आपको थोड़ा सा आगे ले जाके दिखाता हूँ, जब इसका कलर आपको रेड होगा तब मैं आपको दिखाऊंगा, और वो क्या दिखाएगा, वो दिखाएगा कि वॉल्यूम जो है वो उसका सेलर्स का भी वॉल्यूम यानी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा, इसलिए यहाँ पे अपना बाइंग पोजीशन हटाएंगे। और ये अगर रेड कैंडल यानी बेयरिश पिन बार बनाया तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ भी जाना प्रेफर करेंगे। और सेल साइड की तरफ टारगेट प्राइस क्या होगा, ये जो VWAP का लाइन है यही टारगेट प्राइस के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा वेट करते हैं और देखते हैं कि क्या कुछ हुआ है। अब यहाँ पे आपको वॉल्यूम पे गौर करना है, टाइम देख सकते हैं इलेवन थ्री के करीब हो रहा है। थोड़ा देर आपको वॉल्यूम पे गौर करना, वॉल्यूम अभी आपको ग्रीन देखने को मिलेगा और देखिए ग्रीन से वॉल्यूम आपका रेड हो गया। मतलब यहाँ पे क्या इंडिकेशन दे रहा है, मतलब यहाँ पे इंडिकेशन दे रहा है कि बायर्स और सेलर्स का जो क्वांटिटी है उसमें ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। कभी कैंडल, कभी जो कैंडल का वॉल्यूम है उसका कलर आपको रेड हो रहा और कभी ग्रीन हो रहा, और वो बहुत जल्दी जल्दी चेंज हो रहा है। अगर आप कुछ देर इस वॉल्यूम को देखेंगे तो वापस से आपको ग्रीन कलर में आता हुआ दिखेगा। देखिए वापस से आपको ये ग्रीन कलर में आ गया और वापस से रेड हो गया। रेड ग्रीन बहुत जल्दी हो रहा, मतलब बायर्स और सेलर्स का जो क्वांटिटी उसमें ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। और यहाँ पे सेलर्स भी बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं और सेलर्स भी अपना दम दिखा रहे हैं। और देखिए अल्टीमेटली कैंडल कलर रेड हो गया और जिसका डर था रेजिस्टेंस लेवल के पास यहाँ पे हमें बेयरिश पिन बार कैंडल का ही फॉर्मेशन देखने को मिला है। तो इस तरह कैंडल का फॉर्मेशन होता है, जो आपने बाय पोजीशंस लिया उससे आपको एग्जिट करना है। और ये कैंडल अगर इसी तरह का क्लोज हो गया विथ जो वॉल्यूम है इस वॉल्यूम के साथ, तो क्या करेंगे, अगला कैंडल ओपन होते ही यहाँ पे हम एक और पोजीशंस लेंगे। यहाँ पे हम सेल पोजीशंस यानी सेल साइड की तरफ जाना स्टार्ट करेंगे। और उसके लिए जो टारगेट प्राइस क्या होगा, 16,350 यानी छोटा सा टारगेट प्राइस रखेंगे, या नहीं तो जहाँ पे VWAP का लाइन है, VWAP लाइन के आसपास आप अपना टारगेट प्राइस रख सकते हैं। ये सब हमारा क्या होगा, टारगेट प्राइस यहाँ पे हमारा होता हुआ दिखेगा। इस तरह क्लोज ही दे दिया, हमें क्लोजिंग का वेट था और देखिए क्लोजिंग हमें बेयरिश पिन बार में दिया है। तो यहाँ पर हमें बेयरिश पिन बार कैंडलस्टिक का क्लोजिंग देखने को मिला है, यानी यहाँ पे हम 16,380 के प्राइस पे क्या करेंगे, एक सेल ऑर्डर पे यहाँ पे हम डालेंगे। और यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा, स्टॉप लॉस छोटा सा होगा 20 पॉइंट का, 16,400 यानी 20 पॉइंट का यहाँ पे एसएल होगा। एसएल होगा आपका 20 पॉइंट का। टारगेट प्राइस की बात करें तो टारगेट प्राइस आपका होगा 16,350 का, यानी यहाँ पे जो मेरा टारगेट प्राइस है वो 30 पॉइंट का है, यानी 30 पॉइंट का टारगेट प्राइस, एसएल 20 पॉइंट का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपके फेवर में है। अगर आपको लगता है कि इतने ज़्यादा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो में आप ट्रेड कर सकते हो तो यहाँ पे आप सेल पोजीशंस भी इनिशिएट कर सकते हो। तो चलिए अब मैं आपको वापस से कुछ देर बाद मिलता हूँ और दिखाता हूँ कि इधर यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस हिट हुआ है या फिर टारगेट प्राइस हिट हुआ है। अब यहाँ पे देखिए किस प्राइस पे ट्रेड करा, 16,345 के प्राइस पे ट्रेड करा। हमारा टारगेट प्राइस क्या था, हमारा टारगेट प्राइस था 16,350, उस टारगेट प्राइस को हिट कर दे, यानी नीचे से ऊपर गया था तो वहाँ पे भी हमने लगभग 80 पॉइंट का प्रॉफिट लिया था और जब ऊपर से नीचे आया तो यहाँ भी हमने नहीं छोड़ा, यहाँ भी हमने 30 पॉइंट्स का प्रॉफिट ले लिया। तो यही मार्केट के साइकोलॉजी को समझना है। यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ गए थे और इस कैंडलस्टिक को देखते हुए यहाँ पे हमने प्रॉफिट बुकिंग किया था, लेकिन जैसे यहाँ पे हमें बेयरिश पिन बार मिला और वो भी रेजिस्टेंस लेवल के आसपास, और ये रेजिस्टेंस लेवल तगड़ा रेजिस्टेंस लेवल के आसपास है, तो यहाँ पे हमें एक और मौका मिल गया। हम 20 पॉइंट का रिस्क लिए और 30 पॉइंट के प्रॉफिट के लिए गए और यहाँ पे हमें 30 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिखा। और यहाँ पे वापस से जो ये VWAP का लाइन है यहाँ से रिवर्सल देखने को मिल रहा। तो नीचे में आप यहाँ पे निगेटिव वॉल्यूम भी देख सकते हैं, अच्छा खासा निगेटिव वॉल्यूम भी देखने को मिला। तो इसी तरीके से लाइव मार्केट में आपको बिना कुछ डरे हुए सिर्फ लेवल पकड़ के बैठना और उसके बेसिस पे आपको ट्रेड लेना। तो उम्मीद करते हैं ये सारा कुछ समझ में आ गया होगा कि कैसे आपको मार्केट साइकोलॉजी के साथ ओवरकम करना है और कैसे ट्रेड लेना, कैसे हमें लेवल पकड़ के बैठे रहना, बीच में एंट्री नहीं करना, मार्केट के पीछे नहीं भागना है। सो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा और ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।